स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी का इतिहास एक रोचक कहानी है जो मित्रता, स्वतंत्रता और संघर्ष की कहानी है। यहाँ एक संक्षिप्त अवलोकन है। धारणा और डिजाइन स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी की विचारधारा फ्रांसीसी इतिहासकार एडवार्ड रेने डे लाबूले के द्वारा अमेरिका को उसकी स्वतंत्रता के शताब्दी के उपहार के रूप में सोची गई थी और फ्रांस और अमेरिका के बीच बनी दोस्ती का उत्सव मनाने के लिए। स्टेच्यू का डिजाइन फ्रांसीसी मूर्तिकार फ्रेडरिक ऑगस्ट बार्थोल्डी को सौंपा गया। निर्माण स्टेच्यू का निर्माण 1875 से 1884 के बीच फ्रांस में हुआ। बार्थोल्डी ने स्टेच्यू की कांस्य बाहरी सतह की निर्माण का परिचालन किया, जबकि इसके समर्थन के लिए आयरन फ्रेमवर्क का डिजाइन इफेल टावर के नाम से प्रसिद्ध गुस्ताव आइफेल ने किया। स्टेच्यू फिर अमेरिका में भेजे जाने के लिए 200 से अधिक डिब्बों में खोला और शिप किया गया। संगठन 1885 में न्यूयॉर्क सिटी में आने के बाद स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी को उस समय के बेडलो के द्वीप पर पुनः संगठित किया गया, जो अब लिबर्टी द्वीप के नाम से प्रसिद्ध है। New dedication Statue of Liberty का आधिकारिक समर्पण 28 अक्टूबर 1886 को एक समारोह में किया गया, जिसमें राष्ट्रपति ग्रोवर क्लीवलैंड ने प्रबंधन किया। समर्पण को हजारों दर्शकों ने उपस्थिति दी और इसमें एक परेड और आतिशबाजी भी शामिल थी। सिंबलिज्म स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी का उद्देश्य स्वतंत्रता और लोकतंत्र का प्रतीक बनना था। प्रतीकभासी शीर्ष पर बंटवारा ऊंचा उठाया जाना शिक्षा को प्रकाशित करता है, जबकि उसके पैरों के नीचे टूटी हुई जंजीरें गुलामी के समाप्त होने का प्रतीक हैं। उसकी मुकुट पर सात खांचे विश्व के सात महाद्वीपों और समुद्रों का प्रतिनिधित्व करती हैं। इमिग्रेंट सिंबल लेट 19वीं और प्रारंभिक 20वीं सदी में निकटवर्ती एलिस आइलैंड के माध्यम से संयुक्त राज्यों में आने वाले लाखों अप्रवासियों के लिए स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी अमेरिका का पहला दृश्य था और एक बेहतर जीवन की आशा का प्रतीक था। रेस्टोरेशन एंड प्रेजर्वेशन वर्षों के दौरान स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी को अपनी संरचनात्मक समर्थता और उपस्थिति को बनाए रखने के लिए कई पुनर्निर्माण प्रयासों का सामना करना पड़ा। सबसे बड़ा पुनर्निर्माण 1980 के दशक में हुआ था, 1986 में इसकी शताब्दी समारोह के लिए तैयारी के लिए। आइकॉनिक स्टेटस आज स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी दुनिया के सबसे पहचानी और स्वतंत्रता और लोकतंत्र का प्रतीक है। यह दुनिया भर से करोड़ों यात्री को आकर्षित करता है, जो इसकी सुंदरता का आनंद लेने और इसके इतिहास के बारे में जानने के लिए आते हैं। स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी स्वतंत्रता, लोकतंत्र और राष्ट्रों के बीच मित्रता के स्थायी मूल्यों का प्रमाण है और दुनिया भर में लोगों को प्रेरित करता है।